Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे graphical representation ऑफ डाटा। सबसे पहले कि डाटा क्या होता है, कोई भी एक्सपेरिमेंट के लिए हमने जो डाटा मतलब कि जो फैक्ट कलेक्ट कर रही हैं हम उसको डाटा कहेंगे। डाटा की वीडियो जो है चैनल पर अवेलेबल है, आप ज़रूर उसको एक बार चेक कर लीजिए, है ना। डाटा के बारे में सारा आइडिया आ जाएगा। सबसे पहले कि, कि हमने कलेक्शन ऑफ फैक्ट किए, उसको कैसे डायग्रामेटिकली हम शो करेंगे उसको हम बोलते हैं कि graphical representation. जैसे कि देखिए ये उनकी एक क्वांटिटेटिव वैल्यू है। जैसे कि मान लीजिए आप, आपको दो गार्डन दे, दे रखे होंगे कि गार्डन वन है गार्डन टू है, है ना। वहाँ पर कितना स्पेसीज आपको मिल रहा है, टोटल स्पेसीज आपको मिला हंड्रेड, है ना। टोटल स्पेसीज हंड्रेड से गार्डन वन में इंसेक्ट कितना है, मोलस्का कितना है, है ना, गार्डन टू में कितना है, आप उसको ग्राफिकली रिप्रेजेंट करना है। मैं यहाँ पर एक पाई चार्ट दे रखी हूँ, तो इस तरीके से आप उसको डायग्रामेटिकली जैसे जब रिप्रेजेंट कर रहे हो क्वांटिटेटिव वैल्यू को, हम उसको बोलेंगे graphical representation. यहाँ पर देखिए एरिया वन एरिया टू को, एरिया वन में इंसेक्ट आपको फिफ्टी फिफ्टी मिल रहा है, एरिया टू में सिक्सटी, यानी कि फिफ्टी परसेंट से थोड़ा ज़्यादा है। तो यहाँ आप देख कर पता लगा सकते हो कि यहाँ पर इंसेक्ट ज़्यादा है और यहाँ पर लेस है। ऐसे ही ये वैल्यू को रीड करना जितना मतलब कि आपको अट्रैक्टिव नहीं लगेगा, ग्राफिकली कोई चीज़ें रहेगा तो आपको थोड़ा अट्रैक्टिव रहेगा। तो क्या होता है डेफिनेशंस देखिए, quantitative data mainly represented in the form of diagram is called graphical representation. तो graphical representation रहने से कोई भी चीज़ों को आपको स्टडी करना थोड़ा सिंपल एंड क्विक भी होता है। उसके बाद हम उसको कंपेयर कर सकते हैं, जैसे मैंने आपको यहाँ पर डायग्राम में बताई कि, है ना। अच्छा, तो आप वहाँ पर एरिया वन में ज़्यादा इंसेक्ट है या टू में ज़्यादा इंसेक्ट है, आसानी से बता सकते हो, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ बहुत सारे तरीके से हम डाटा को रिप्रेजेंट कर सकते हैं graphical representation. आज हम स्टडी करेंगे लेकिन histogram एंड frequency polygon के बारे में। आपका पाई पाई चार्ट है, लाइन बार है, है ना, तो ओबी कर्व है, तो लेकिन यहाँ पर हम histogram एंड polygon के बारे में देखेंगे। सबसे पहले देखिए कि histogram, आपको histogram ड्रॉ करने के लिए क्या करना पड़ेगा। कोई भी graph को रिप्रेजेंट करने के लिए आपको दो लाइन की, पहले तो सबसे पहले दो लाइन की ज़रूरत होता है। एक है एक्स एक्सिस और दूसरा होता है वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस हमेशा याद रखिए तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस होता है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस आपको उसको लिखना है, क्योंकि कभी-कभी आप मतलब कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस एक्स होगा या वर्टिकल एक्स होगा, तो वर्टिकल देखिए स्पेलिंग वी आर एस आ रहा है, वी का जो दोनों लाइन ऊपर की तरफ गया है यानी कि स्टैंडिंग लाइन है, तो वाई एक्सिस वर्टिकल होता है। हॉरिजॉन्टल एज की बीच वाला लाइन जो होता है वो स्लीपिंग लाइन है, हॉरिजॉन्टल है, तो एक्स एक्सिस ऐसे याद रख सकते हो। तो बेसिकली तो हमने कोई भी graph रिप्रेजेंट करने के लिए हमको हमारे पास ज़रूर एक्स एक्सिस वाई एक्सिस होना चाहिए। तो histogram क्या होता है देखिए, जब हम graph graph को रिप्रेजेंट करेंगे कोई एक रेक्टेंगल के मदद से, हम उसको कहेंगे graphs that represent the class frequency distribution by vertical adjacent rectangles, ठीक है।
एडजेसेंट रेक्टेंगल्स के थ्रू जो हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं हम उसको बोलेंगे histogram. तो उसको अच्छे से डायग्रामेटिकली थोड़ा समझ लीजिए, उसके बाद हम बात करेंगे। जैसे कि देखिए यहाँ पर एक एग्जाम्पल दे रखा है कि the number of pods in hundred pea plant shown in the table, जो जिसको हमने फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के थ्रू देखेंगे, यानी कि नाइन, पंद्रह से नाइन प्लांट्स ऐसे होते हैं जहाँ पर आपको कितना पड मिल रहा है, फिफ्टीन से, है ना, ट्वेंटी। थर्टीन प्लांट्स ऐसे होते हैं जहाँ पर आपको ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव के बीच में पॉड मिल रहा है, है ना। अच्छा, तो इसको हमने कैसे histogram के लिए रिप्रेजेंट करेंगे देखिए, जैसे कि आपने मैंने बताई थी कि एक्स एक्सिस पे आपने क्या लिया, जो फ्रीक्वेंसी है ना, मतलब कि जो नाइन से, नाइन से वो जो रेंज है आपने जीरो लिया, फिर टेन लिया, है ना। यहाँ पर नंबर ऑफ पॉट्स आपने लिया है और यहाँ पर आपने प्लांट्स, नंबर ऑफ प्लांट्स, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ पे हम बात करेंगे, देखिए जीरो से मैंने इंटरवल जो ले रखी है टेन ले रखी है, जीरो से टेन, टेन से ट्वेंटी, टेन ट्वेंटी से थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, है ना, हो गया। तो यहाँ पर आप देखिए पहले जो फिफ्टीन से ट्वेंटी के बीच में आपकी प्लांट्स कितना आ रहा है, नाइन आ रहा है। यहाँ पर मेरे टेन टेन है तो नाइन करीबन यहाँ आ गया, ठीक है। अच्छा, तो मैंने इस तरीके से यहाँ से फिफ्टीन से मैंने स्टार्ट किया, ट्वेंटी से मैंने ख़त्म किया, ठीक है ना। यहाँ पर जो रेंज है तो इसलिए जितने भी रेक्टेंगल बनेगा सबका जो विड्थ है वो इक्वल रहेगा, क्योंकि पाँच पाँच आ रहा है ना उनके डिफरेंसेस, ठीक है ना। तो इसलिए उनकी जो विड्थ है यहाँ से यहाँ तक वो इक्वल रहेगा, ठीक है। अच्छा, फिर देखिए नाइन, नाइन के बाद थर्टीन है, थर्टीन है तो यानी कि टेन की जस्ट ऊपर तीन लाइन हम कर लेंगे, थर्टीन हो जाएगा। ट्वेंटी फाइव से थर्टी में थर्टी वन में आ रहा है तो ये सबसे हाईएस्ट है, है ना। अच्छा, फिर थर्टी से थर्टी फाइव के बीच में यहाँ पर मैंने थर्टी लिया, यहाँ थर्टी फाइव हो जाएगा, तो यहाँ पे आ रहा है आपका ट्वेंटी नाइन, यानी कि यहाँ पर ट्वेंटी फाइव है, थर्टी के जस्ट नीचे हो सकता है। फिर थर्टी फाइव से फोर्टी, यहाँ से थर्टी फाइव था और यहाँ से फोर्टी, पंद्रह आ रहा है, है ना, उसके इसका मतलब है कि यहाँ से लगभग ये हो जाएगा, ठीक है ना, यहाँ से हो जाएगा। फिर उसके बाद मान लीजिए आपका फोर्टी से फोर्टी फाइव के बीच में तीन आ रहा है, ये वाला तीन है, पाँच के नीचे रहेगा तीन में, फोर्टी फाइव से ये आपका फोर्टी फाइव है और फोर्टी फाइव तक था ये, ये आपका फोर्टी फाइव। इस तरीके से आपको ड्रॉ करना है histogram. और अच्छे से बेहतरीन ढंग से देख लीजिए, जहाँ पर यहाँ पर एक एग्जांपल दे रखा है कि ईयर दे रखा है 2015, 16, 17, 19, कितने बच्चे पास हुई हैं, पास की परसेंटेज देखिए। 2015 में आपका कितने बच्चे पास हुए थे, आ, मतलब कि सिक्सटी परसेंटेज, सिक्सटीन में आपके सेवेंटी फाइव की परसेंट के आसपास पास हुई थी, सेवनटीन में आपकी पास हुई थी फोर्टी परसेंट, एटीन में आपके पास हुई थी नाइन्टी परसेंट एबव, है ना, और 2019 में 40 परसेंट के आसपास। तो यहाँ पर देखिए विड्थ हर एक में इक्वल रहता है और उस पास पास है, ऐसा नहीं कि एक रेक्टेंगल दूसरे रेक्टेंगल के बीच में कोई गैप है, ऐसा कोई गैप नहीं है, है ना। ये दो चीज़ आपको ध्यान देना है, एक तो रेक्टेंगल शेप रहेगा, दूसरा होता है आपका विड्थ इक्वल रहेगा सारे की, और कंजिक्यूटिवली अरेंज रहेंगे। देखिए it is a continuous data represented on the two dimensional graph called the histogram. Two dimensional का मतलब है कि X axis and Y axis की हमने बात कर रही हैं। In histogram the bars are placed continuously side by side without a gap. Continuously रहेंगे, कोई भी गैप यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा। In other words rectangles are erected on the class interval of the distribution. Class interval मतलब कि ऐसे इरेक्टेड का मतलब कि इस स्ट्रेट लाइन में रहेंगे, ठीक है ना, स्टैंडिंग लाइन में। The area of the rectangle for by the bar are proportional to the frequency, मतलब कि ये जो पाँच पाँच की फ्रीक्वेंसी है जैसे हमने लिखे थे, ठीक है, ये था आपका histogram. फिर हम बात करेंगे frequency polygon. Frequency polygon क्या होता है, देखिए frequency polygon is a polygon which is, polygon का मतलब क्या है, जिसमें बहुत सारे आर्म रहता है हम उसको polygon कहते हैं ना। जैसे ट्राइएंगल तीन रहेगा, ट्राइएंगल रहेगा, चार रहेगा क्वाड्री, पांच में पेंटा, है ना, इस तो इस तरीके से सिक्स में हेक्सा, इस तरीके से रहता है। यहाँ पर ज़्यादा आर्म कुछ इस तरीके से रहेगा तो इसलिए हम उसको polygon बोलते हैं। Frequency polygon क्या है, देखिए histogram की जो मिड पॉइंट्स होता है उसको हम ज्वाइन करते करते frequency polygon लगाएंगे। देखिए ये histogram था, मान लीजिए दस की बीस के बीच में आपका एट था, फिर बीस से थर्टी के बीच में आपका ट्वेल्व था। इस तरीके से हमने क्या किया, एक histogram ड्रॉ किया और वो सारे की हमने मिड पॉइंट ले लिए, है ना। ये दस से बीस उसकी मिड क्या हो गया, फिफ्टीन हो जाएगा, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव हो जाएगा उनका मिड वैल्यू, यहाँ पर थर्टी फाइव हो जाएगा, समझ रहे हो तो। अच्छा, यहाँ पर हमने B C D E F इस तरीके से उनके नाम दे रखे हैं। आप बोलोगे बी क्यों है, अपने ए से क्यों स्टार्ट नहीं किए हैं, देखिए क्यों, आगे बताऊंगी। तो उसके बाद आपको क्या करना है, polygon ड्रॉ करने के लिए ये सारे लाइन को आपको ज्वाइन करना है, है ना, ऐसे स्ट्रेट लाइन में, यानी कि आपको जैसे आर्म बनाते हैं ना, बी से सी, सी को ज्वाइन करना है, सी से डी को ज्वाइन करना है, डी से एकदम फिर ई को ज्वाइन करना है, ई से एफ को ज्वाइन करना है, इस तरीके से आपको करना पड़ेगा। देखिए इस तरीके से, है ना। देखिए तो बी से हमने सी को ज्वाइन किया, सी से हमने डी को ज्वाइन किया, डी से हमने फिर ई को ज्वाइन किया, ई से फिर हमने एफ को ज्वाइन किया, तो ऐसे हो गया। ये सेकंड स्टेप है। आपने पहला स्टेप से मिड लाइन ड्रॉ किया, मिड लाइन के बाद आपने ज्वाइन करते गए, है ना। थर्ड स्टेप्स में हम क्या करेंगे, यहाँ पे बी से वो चीज़ें था, लेकिन आपको ये जो वैल्यू है, ए वाला वैल्यू जो है नहीं दे रखे होंगे। ये स्टार्ट कहाँ से हुआ है, टेन से। हम क्या करेंगे, टेन से पीछे वाला का उनकी भी मिड वैल्यू ले लेंगे। जीरो से टेन के बीच में मिड वैल्यू कितना है, फाइव है, तो हम बी से एक स्ट्रेट लाइन खींच के फाइव तक ले आएंगे। और यहाँ पर देखिए सिक्सटी के बाद में भी नहीं दे रखा था, सिक्सटी जैसे कि हमने इंटरवल कितना है हमारा टेन है, टेन से ट्वेंटी के बीच में इंटरवल टेन है, ट्वेंटी से थर्टी के बीच में इंटरवल कितना है टेन है, यहाँ पर लास्ट सिक्सटी है, यानी सिक्सटी और उसकी और यहाँ पर सेवेंटी रहेगा और उनकी इंटरवल जो रहेगा सिक्सटी है ना, मिड मिड इंटरवल। तो यहाँ से भी एक कर्व ला के यहाँ पे जोड़ लेंगे, ठीक है। तो क्यों हम इसको इंक्लूड करते हैं, क्योंकि ये जो डाटा है ना वो भी कर्व के अंदर आना चाहिए, ठीक है। अच्छा, तो frequency polygon is a polygon which is form by joining mid points of the top of the rectangles of histogram. Histogram की रेक्टेंगल के टॉप को हम जोड़ जोड़ के करते हैं। Mid points are joined by the straight line. याद रखिए स्ट्रेट लाइन में आपको ज्वाइन करना है, ऐसा कोई कर्व नहीं बनाना है, तभी तो पॉलीगॉन्स हो सकता है ना। Both end must be closed because the area under the curve represent all the data. दोनों एंड को आपको रिप्रेजेंट करना है, यानी कि क्लोज करना है, ठीक है। अच्छा, कभी-कभी कोई दूसरा केस आ जाता है। यहाँ से क्या हुआ था, आपकी स्टार्ट हुआ था जो डाटा टेन से स्टार्ट हुआ था, यानी कि जीरो से टेन के बीच में क्या हो गया, कुछ गैप रहा था। लेकिन मान लीजिए ऐसा डाटा मिलेगा जहाँ पर शुरुआत हो रहा है जीरो से, तो उस केस में आप क्या करोगे, देखिए तो हमने देखिए यहाँ से जीरो से टेन उनके बीच में मिड पॉइंट आपका फाइव हो गया, फिर फाइव से यहाँ पर फिफ्टीन हो गया, यहाँ पर ट्वेंटी फाइव, समझ रहे हो ना। अच्छा, तो यहाँ पे हम बात करेंगे तो ये जीरो से तो स्टार्ट हुआ था, तो हम क्या करेंगे उसमें देखेंगे जीरो से माइनस के बीच में, यानी कि टेन टेन रहा है तो माइनस टेन, तो ये क्या उनकी मिड वैल्यू क्या हो जाएगा, माइनस फाइव हो जाएगा, ठीक है। हम क्या करेंगे उनकी नेक्स्ट मतलब कि ऐसे यहाँ पे जुड़ लेंगे, है ना। राइट साइड के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, यहाँ पर फिफ्टी से खत्म हुआ है, फिफ्टी के सिक्सटी बीच आ जाएगा, सिक्सटी से ये आपका क्या आ जाएगा फिफ्टी फाइव हो जाएगा मिड वैल्यू, और यहाँ पर माइनस फाइव हो जाएगा।
सो ये था आपकी।
समझ graphical representation ऑफ डाटा, जहाँ पर हमने histogram कैसे बनाया जाता है और polygon कैसे बनाया जाता है हमने देख लिया। आई होप आज की वीडियो आपको समझ में आ रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, आपके दोस्त के साथ भी शेयर कीजिए। Thank you.